हेलो दोस्तो सौगत आप सभीका मेरे आज की इस फ्रेश वीडियो में मेरा नामे चेकंपुरका शुराब देखरे हूँ ग्या दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पारो डारेक्टर की एंडूड एप्लिकेशन के बारे में इसके अंदर कुछ एक शौटकर्ट आपको बताने वाला हूँ जिससे अगर आप अपनी वीडियो को एडिट करते हैं तो उसमें आपको काफी हाल मिलेगी आपकी वीडियो एंडिंग थोड़ी जल्दी हो जाएगी तो ऐसे कुछ एक शौटकर्ट के बारे में बताने वाला ह दोस्तो जब भी हम किसी वीडियो को एडिट करते हैं पावर डारेक्टर की एंड़ोड अप्लिकेशन के अंदर तो वहां पर आपको लैगिंग की थोड़ी बहुत प्राब्लम होते होगी जब आप वीडियो को प्ले करके देखते हैं तो वहां पर कुछ एक टाइम ले लि एंड़ोड अप्लिकेशन के अंदर और यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप शॉटकट को यूज कर सकते हैं पावर डारेक्टर की एंड़ोड अप्लिकेशन के अंदर ताकि आपकी वीडियो जल्दी और अच्छे से एडिट हो सके दो दोस्तों अगर आप कि वीडियो एडिट होगी वो उतनी ज्यादा स्मूथ नहीं होगी थोड़ी बहुत लैग करेगी और आपको एडिटिंग में प्रावलम आएगी तो इस बात का अब ध्यान रखें अगर आप वीडियो एडिट करने के लिए आ रहे हैं तो जो आपका डिवाइज दर वो ज्य यहां पर ट्रिम किया यह कट लगाया उसके बाद यहां पर मुझे प्ले करना आगे तो इसके लिए आपको यहां पर टाइम लग जाता है इसको प्ले करने के लिए टाइम लग जाता है तो इसके लिए भी आप क्या कर सकते हैं जब आप कहीं पर भी प्ले करना चाहते हैं तो आप ऐसे डवल बार, तीन बार, चार बार अगर क्लिक करेंगे तो आपको थोड़े जल्दी वीडियो प्ले हो जाएगी या फिर अगर तब भी नहीं होती है तो जैसे एक बार क्लिक करेंगे उसके बार थोड़े सा पेशे बैक करेंगे आप उसके बाद जो है आपकी वीडियो जो प्ले हो जागी अगर तब भी नहीं होती है एक और भी आसान तरीका है एक बार ऐसे प्ले कीजिए उसके बाद इस तरीके से एक बार क्लिक कर लिजिए सक्रीन के उपर उसके बाद जो है वो एकदम से प्ले हो जाती है लेकिन आपको mobile phone जो cool रेनाजी अगर बहुत जादा गर्म रहेगा तो उस जादा जादा time लेका play होने के लिए उसके बाद दोस्तों कई बार क्या होता है कि हमें इस main layer के अंदर बीच में कोई clip add करनी पड़ जाती है तो यहां पर इस में थोड़ी बहुत प्रावलम होती है तो यहां पर एक असान तरीका आपको बता देता हूँ आपको करना क्या होता है कि आपको left side और right side इस तरीके से क्लिक करना है और जैसा मैं करना हूँ वैसे आपको करना है इससे होता क्या है कि जो time zone है यहां पर वो कम हो जाता है और किसी भी clip के ओपर click करने के बाद आप कईबे भी drag करके इसको रख सकते हैं उसकी बाद दोस्तों यहां पर आपको अची ट्रीमिंग करनी है अगर आपको चिट लगाने एक अची जगा पर एक बिल्कुल सटीक time के ओपर आपको कोई music एड़ करना है या फिर कोई photo एड़ करना है या फिर कुछ भी आपको एड़ करना है तो ऐसे में बहुत आप जाता है यहां पर 1.35 और 1.36 तक इतना जादा गया पर यहां पर बल्कुल एकुरेट तरीके से तरीके से जोई आप कोई भी म्योजिक आड़ कर सकते हैं फोटो एड़ कर सकते हैं को क्लिप आड़ कर सकते हैं इस दूसरी लेयर के अंदर तो यह काफी एक अच्छी चीज नहीं हो पाती है तो डारेक्ट सा सींपल सा तरीका है आप इस तरीके से भी जो ए ट्रीमिंग कर सकते हैं का अच्छी चीज है दोस्तों कहीं रहर क्या होता है कि हमें किसी वीडियो का को सिर्फ आड़ियो चाहिए होता है तो उसको यहां पर करना बहुत ज्विचिल हो जाता है तो यहां-पैकu सुनाता हूं तो देख सकते हैं आप इस तरीके से जो है आप बहुत ही असानी से किसी भी वीडियो को ओडियो में ट्रांसफर कर सकते हैं दोस्तों मेरे को कई वार कोशिन आता है कि क्या हम ओडियो को ट्रिम कर सकते हैं तो आप ओडियो को भी ट्रिम कर सकते हैं जैसे चाहिए आप इस तरीके से ट्रीम कर सकते हैं अगर आप वीडियो को किया है तो आप इस तरीके से इसको spread भी कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों बहुत सारे लोग आपनी वीडियो के अंदर Transitions को Use करते हैं तो यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि अगर आप अपनी वीडियो के एनदर Transitions बहुत जादर Use करते हैं और अगर आप लग़वर सेमी 될 Incant का ताइम रखते हैं जो यह आपको देखने को मिलता है यह Time अगर आप विल्कुल सेम रखते हैं तो यहां पर लिखा है apply to all अगर आप इसके उपर क्लिक करेंगे और okay के उपर क्लिक करेंगे तो जितने भी आपने यहां पर यूज कियोंगे transitions उनका जो play time हो वो बिल्कुल सेम रहेगा इससे जो काफी आसानी हो जाती है आप इसको use कर सकते हैं बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है वो अपने जो transitions होते हैं उनका time उनको पता ही नहीं होता है कि वो कैसे change कर सकते हैं तो मैंने हार एक चीज के ओपर जो वीडियो बनाया हूं और बना रहा हूं तो आपको जो मेरी पूरी playlist चैक करनी चाहिए एक बार अगर आपको कोई वहां पर ऐसी वीडियो मिल जा जो आपके काम की हो तो प्लेलिस्ट को जो आप जरूर से चैक कीजिएगा So I hope दोस्तों मैंने आपको लगबग सभी चीज़े बता दी हो आपको जितने भी मैंने शॉर्टकट यहां पर बताया हूंगे वह आपके काफी ज्यादा काम की होंगे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जिसके ओपर में को काफी सवाल भी आते हैं कि जो लैगिंग यहां पर होती है उसको हम कैसे ठीक करें तो अगर आपकी वीडियो के अंदर इस तरीक से लैग आ रहा है तो आपको जो है इस तरीक से ट्रीपल बार क्लिक करेंगे तो आपकी आपकी जो है वीडियो प्ले हो जाती है अगर आपका इस सवाल है तो मुझे जरूर से नीचे कमेंट बॉक्स में बताईए दोस्तों मुझे मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मैं सभी कमेंट पढ़ता हूँ सभी कमेंट होके रिपलाई कर देता हूँ तो दौस्तों बस आज की इस विडियो में सिरुनों स्फ इतना ही मुझे मेरे क्या आपको वीडियो पसंद आ है तो मुझे लॉडियो करके बता सकते हैं और अगर आप आना चाहते है ऐसी और वी प्रेस कीजिए बैल आइकिन को ताकि आपके बास पहुंसर के मेरी अगले लाइन माले वीडियो प्रेसम सबसे पहले और दोस्तों कैसे आपको वीडियो लगी अगर आपके कोई सवाल तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मुझे आपके कमेंट का रिपलाई जल्द से जल्द लाइक कीजिए मेरी वीडियो को शेर की जल्द सभी फ्रेंज के साथ और दोस्तों शोचल मेंटी हंडल्स के अपर मरक को लाइक आप फ़रो करना बिल्कमा भूलिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा हाग आपको शोस्तों के आपको नहीं हो हागा झापको ऑड़ लाइक करना बिल्कमा मेंटी हैं जल्द से थाइक का आपको ये जल्द से जल्द साथ और दोस्तों खाएगा हैं छूझे टाम पर वीज़़ लिस्क्रिजस